नमस्कार किसान बंदूओं बुजरुगों वायुवा सातियों मैं सेलेंदर सिंग चौदरी निवासी जन्पत लखीम पूर्थीरी उत्तर परदेश से हूँ सबसे पहले मैं धन्यवाद देना चाहूंगा राश्टिय जैविक किसी केंद्र का ये बाद जो कि किसी मंत्राले भारत सरकार की अधीन है राश्टिय जैविक किसी केंद्र के ही दो जामबाजो वा महानायको ने एक ऐसा उत्पाद बनाकर हम किसानों के बीच पहुचाने का काम किया है इन महान विबूतियों की जितनी भी प्रसंसा की जाए कम है ये महान विबूतियां है निदेशक राष्टी जेविक केंद्र डाक्टर कृसंच जंदरा जी वा उप निदेशक डाक्टर जगत सिंग जी राष्टी जेविक केंद्र गाजियाबाद मैं इनको कोटी-कोटी प्रणाम करता हूँ नमन करता हूँ और इसी के साथ मैं डाक्टर अमित महिला जी का भी रिड़ी हूँ जिनोंने समय ना देखते हुए अपने व्यवस्तम समय में से मुझे हमेशा समय दिया वह हमेशा ही प्रेरित करने का काम किया इनका आभार मैं कैसे प्रिगट करूँ मैं बता ही नहीं सकता हूँ कि इसी क्रम में मेरे एक साती हैवा बड़े भाई भी हैं चौदरी जबरपाल सिंह ज़ी जोकी जनपद बड़ेली उत्तर प्रदेश से हैं उनके द्वारा ही मुझे वेश्ट डिकंपोजर के विश्य में मालूम चला था और जैसे ही मुझे वेश्ट डिकंपोजर के बारे में पता चला तो मैं फौरण ही राष्टे जविक केंदर गाजियाबाद गया और वहां से 10 बॉटल वेश्ट डिकमपोजर की मैं अपने साथ लेकर आया और जब मैं वापस आया तो मैं देर ना करते हुए वेश्ट डिकमपोजर के सल्यूशन को बनाया और जैसा कि मैं दक्तर चंद्रा जी वाजगत सिंग्जी ने जैसा निर्देश किया था वैसे ही वेश्ट डिकमपोजर का मैं इस्तिमाल करने लगा और तब ही से मैं वेश्ट कि अपनी हर फजल मैं इसका प्रियोग लगातार कर रहा हूं और जब मैं इसका प्रियोग लगातार कर रहा हूं तो इससे मुझे बहुत ही अद्भूत परदाम मिले जो की आज मेरी आखों के सामने हैं जिस मर्दा को हमने जहरीला बना दिया था वही मर्दा अब वेश्ट डिकमपोजर आने के बाद जो है स्वस्थ हुई है इस प्लाट में सिर्फ और सिर्फ वेश्ट डिकमपोजर का मैं प्रियोग किया है वेश्ट डिकमपोजर जो है मैं हर आट से दस दिन के अंतराल पर दो सो लीटर वेश्ट डिकमपोजर जो है पानी के साथ में खेद में बाहया है इसमें मैं चार माइक्रो नुटर्ण्स के स्प्रेद किये हैं माइक्रो नुटर्ण्स का भी जो परणाम मेरे आखों के सामने आया तो बहुत ही चमतकारिक परणाम मुझे दिखलाई पड़ा और अंत मैं जैसे ही मुझे एंजाइम्स बनाने का तरीका करने चला डॉक्टर किरसंग चंद्रा जी के द्वारा तो मैं एंजाइम्स बना के तैयार किये और तैयार करने के बाद मैं इसमें आखरी जो मैं छिड़काव किया वह एंजाइम्स का किया और एंजाइम्स ने भी अपना बहतर परणाम जो है मेरी आखों के सामने है बहुत ही अद्बुद्वा चमतकारिक परणाम एंजाइम्स का मुझे दिखलाई पड़ा तो जब मैं अन प्लोटों से अपने ग्रेंस दानों की तुलना की तो मेरी बाली जो है तीन इंच अन प्लोट से लंबी है वह तीन से चार ग्राम बजन म जी वा डाक्टर जगत सिंग जी वा डाक्टर अमिज सिंग जी को तहे दिल से धनिवाद करता हूं जय हिन जय भारत